बिहार का राजधानी कहाँ है?
पटना
अच्छा झारखंड का राजधानी कहाँ है?
रांची
वाह, झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है?
हमेशा
देश के प्रधानमंत्री कौन है?
लंदन
वाह
पाकिस्तान के,
इस्लामाबाद
फ्रांस के,
वाह
पेरिस जयपुर लखनऊ चंडीगढ़ जनगण
राजस्थान के, उत्तर प्रदेश के, पंजाब के, राष्ट्रीय गीत,
वाह।
और राष्ट्रीय खेल, राष्ट्रीय मिठाई।
हॉकी जलेबी
ये राज राजधानी बताता है, राष्ट्रीय भाषा, राष्ट्रीय गीत, ये सब सारा बताता है।
अच्छा
ऊँचा मीनार, ऊँचा पुल, ऊँचा दरवाज़ा,
ये सारा सवाल का जवाब पूछेंगे तो बता देगा।
ये सारा बता देता है।
अच्छा आपको लगता है कि अब ट्रक चला के इस बच्चे को आईएएस बना पाएंगे?
नहीं, हमको तो नहीं लगता कि ट्रक चला के आई बना पाएंगे, लेकिन जहाँ तक मेहनत होगा हम लोग मेहनत करके पढ़ाएंगे।
दोस्तों, अभी हमारे साथ महज 2 साल का बच्चा है जिसने स्कूल का मुंह तक नहीं देखा, लेकिन बच्चा जो है वो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है, यानी बच्चे का जो दिमाग है वो कंप्यूटर से भी तेज है। ये बात जानकर आपको आश्चर्य होगा, लेकिन वीडियो जानने के बाद आप भी हैरान रह जाएंगे। अभी हम झारखंड के giridih में हैं और ये बच्चा जो है एक छोटा सा गांव कुबरी गांव का रहने वाला है। और सामने आप देख सकते हैं कि ये साधारण सा घर है, जंगलों से घिरा एक गाँव है और दूर दूर तक आपको स्कूल देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन एक साधारण से गांव का जो बच्चा है वो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है। ये पिताजी है ट्रक चलाते हैं, ये चाचा है जो किसान है यानी कि खेती बाड़ी करते हैं। और सामने आप देख सकते हैं कि छोटे छोटे मटके में यहाँ पर कबूतर को पाला गया है। हालांकि बचवा जो है वो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है। बाबू नाम क्या हुआ आपका?
Google
अंकुश राज। जरा सोचिए कि ये 2 साल का बच्चा है, बहुत सारे सवालों का एकदम से सही जवाब देता है। अच्छा, इस बच्चे से हम कुछ भी पूछेंगे तो ये बता देगा?
हाँ, कुछ भी बता देगा।
अच्छा बाबू, ये बताओ कि बिहार का राजधानी कहाँ है?
पटना
अच्छा, झारखंड का राजधानी कहाँ है?
रांची
वाह, झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है?
हमेशा
देश के प्रधानमंत्री कौन है?
लंदन
वाह क्या बात। छत्तीसगढ़ का राजधानी कहाँ है?
जयपुर मुंबई
महाराष्ट्र का राजधानी कहाँ है? उत्तर प्रदेश का राजधानी कहाँ है?
लखनऊ
वाह क्या बात है। अच्छा, क्या क्या पूछने पर ये बच्चा बता देगा?
ये राज राजधानी बताता है, राष्ट्रीय भाषा, राष्ट्रीय गीत, ये सब सारा बताता है।
अच्छा,
ऊँचा मीनार, ऊँचा पुल, ऊँचा दरवाज़ा,
ये सारा सवाल का जवाब पूछेंगे तो बता देगा।
ये सारा बता देता है।
अच्छा, 2 साल में हम किसी बच्चे को देखते हैं कि खेलता रहता है, कूदता रहता है, अपना नाम तक सही से नहीं बता पाता है, लेकिन ये कैसे बता देता है? क्या कुछ आप मतलब इनको अच्छा सिखाते हैं क्या इतना बता दे रहा है?
इसका दिमाग तेज है और हम लोग सिखाते हैं तो ये सारा याद रख लेता है।
अच्छा, दिमाग तेज है।
बहुत तेज है।
अब जरा सोचिए कि ये 2 साल का बच्चा है जिनसे मैंने बहुत सारे राज्य के राजधानी पूछा और एकदम से सटीक जवाब दे रहा है। अच्छा, ये बताइए कि और क्या-क्या पूछेंगे तो बता देगा, जरा आप पूछ के दिखाइए।
पोटैटो मतलब क्या होता है?
आलू
हाँ,
टमाटर मतलब, ब्रिंजल मतलब,
टमाटर बैगन
लेडीज़ फिंगर लेडीज़ फिंगर मतलब?
वाह।
भिंडी गाजर
कैरोट मतलब? और पंपकिन मतलब?
लौकी
और टाइगर मतलब क्या होता है? और एलिफेंट मतलब?
वाह।
हाथी
अच्छा से बोलो। एलिफेंट मतलब?
हाथी
अंकुश बाबू ज़ोर से बोलिए।
ज़ोर से। एलिफेंट मने?
हाथी
हाँ।
लायन मतलब?
शेर
जिराफ मतलब?
जिराफ
कंगारू मतलब?
कंगारू कंगारू
राइनो राइनोसेरस मतलब?
वाह।
गधा काशी
झारखंड के, बिहार के,
वाह।
पटना भुवनेश्वर रायपुर पिंजी शिमला
उड़ीसा के, छत्तीसगढ़ के, गोवा के, हिमाचल प्रदेश के, गुजरात के गुजरात के,
वाह, क्या बात है।
गांधीनगर मुंबई भोपाल दिसपुर हैदराबाद कोलकाता काठमांडू Thimphu Tokyo Colombo Rome Islamabad
महाराष्ट्र के, मध्य प्रदेश के, असम के, आंध्र प्रदेश के, पश्चिम बंगाल के, नेपाल के, भूटान के, जापान के, श्रीलंका के, इटली के, पाकिस्तान के, फ्रांस के,
वाह।
Paris Jaipur Lucknow Chandigarh Chennai
राजस्थान के, उत्तर प्रदेश के, पंजाब के, तमिलनाडु के, नाग
तो ये सब आप कैसे सिखा लेती है? मतलब खुद से ही पढ़ाते हैं या फिर कोई टीचर वगैरह पढ़ाते हैं इनको?
नहीं, हम खुद से पढ़ाते हैं ट्यूशन।
अच्छा सामने एक सरकारी स्कूल है, वहाँ नहीं पढ़ाती है बच्चों को?
ये वहाँ जाता ही नहीं, वहाँ बोलता है कि कुछ नहीं पढ़ाते सर लोग, नहीं जाएँगे।
क्या बोलता है? अच्छा बोलता है कि सरकारी स्कूल के टीचर लोग कुछ नहीं पढ़ाते हैं।
नहीं, कुछ नहीं पढ़ाते, वहाँ का बच्चा कुछ नहीं जानता, हम नहीं जाएँगे वहाँ।
अच्छा इसलिए आप खुद से ही पढ़ाती है।
हाँ खुद से पढ़ाते।
तो ये दो साल में है मतलब बहुत छोटा है, कैसे आप पढ़ाती है इनको?
इसको इसी तरह खेलते कूदते पढ़ाते हैं आधा एक घंटा करके।
अच्छा आधा एक घंटा करे खेलते कूदते में इनको समझा देते हैं।
हाँ इसी तरह। बेटा एलिफेंट मतलब?
हाँ पैसा
Kashi Arun
डियर मतलब?
वाह
कंगारू मतलब?
Kolkata ब सी
टाइगर मतलब? लायन मतलब? हाइना मतलब?
वाह, क्या बात है।
हाइना।
अकबर भालू से जिराफ ऊँट लवल
बियर मतलब? जेकल मतलब? जिराफ मतलब? कैमल मतलब? फॉक्स मतलब? एंटीलोप मतलब?
बारहसिंगा
राइनोसेरस मतलब?
अब ज़रूरी नहीं है कि जितना भी सवाल आप पूछेंगे बच्चा बता ही देगा, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी सवाल हैं जिनका जवाब एकदम हूबहू दे रहा है। आप लोग जो हैं बच्चे को कैसे पढ़ा पाएंगे? बच्चा क्योंकि घर में हम देख रहे हैं कि कबूतर पाल उल के आप लोग किसी तरह मतलब घर चला रहे हैं। आपके जो ये मतलब आपके जो पति हैं वो जो है ट्रक चलाते हैं।
हाँ वो ट्रक चलाते हैं।
अच्छा तो कैसे मतलब बच्चे को आप लोग पढ़ाएंगे?
इसी तरह मतलब हम लोग होगा जहाँ तक वहाँ तक पढ़ा पाएँगे।
अच्छा जहाँ तक होगा वहाँ तक पढ़ा पाएंगे।
हाँ उसके बाद सरकार
अच्छा और भी घर में हम इतने छोटे छोटे बच्चे को देखते हैं लेकिन वो नहीं सीख पाते हैं, क्या कारण होता है और क्या ऐसा कुछ आप अलग करके इनको पढ़ा रही है कि बच्चा इतना कुछ याद कर ले रहा है?
इसका दिमाग तेज है तभी तो हम लोग पढ़ा पा रहे हैं।
अच्छा इसका दिमाग काफी तेज है।
बहुत तेज।
और क्या क्या पूछने पर ये बच्चा बता देगा?
और राष्ट्रीय भाषा, राष्ट्रीय गान, राष्ट्रीय गीत।
अच्छा पूछिए तो।
बेटा राष्ट्रीय भाषा, और राष्ट्रीय गीत?
हिंदी जन गण
वाह।
और राष्ट्रीय खेल?
हॉकी जलेबी
राष्ट्रीय मिठाई?
वाह, क्या बात है।
राष्ट्रीय ध्वज? राष्ट्रीय ध्वज?
तिरंगा
और राष्ट्रीय फल?
कलमपुर
फल। राष्ट्रीय फल। हाँ।
अच्छा, राष्ट्रीय फूल क्या है बाबू?
कलमपुर
राष्ट्रीय पक्षी क्या है? अच्छा, और कुछ ये पोएम वगैरह भी बता देगा क्या पूछने पर?
और राष्ट्रीय पशु? भाई पोयम बताएगा।
पूछिए तो, पूछिए तो
पता ना बेटा मछली जल की।
बाबू, एक पोएम सुनाइए तो।
अच्छा से ज़ोर से सुना दो।
हाँ,
पानी पानी हाथ लगा दीजिए पानी का
वाह
को
वाह। फिलहाल ये बच्चा जो है giridih का रहने वाला है और इस समय सोशल मीडिया पर google boy के नाम से काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। हालांकि ज़रूरी नहीं है कि ये बच्चा जो है सारे सवालों का जवाब दे सके, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी सवाल हैं जो बच्चे को वाकई में जानना चाहिए। जैसे में राजधानी हो गया, मुख्यमंत्री का नाम हो गया, शिक्षा मंत्री का नाम हो गया, प्रधानमंत्री का नाम हो गया, इन सारे जो सवालों का जवाब है बच्चा एकदम सही तरीके से दे दे रहा है। अच्छा ये बताइए, कोई नेता मंत्री यहाँ के पहुँचे हैं आपको मदद करने के लिए?
नहीं, अभी तक तो कोई नहीं आए हैं, कोई नहीं।
कोई नहीं आया है। गांव के यहाँ के जो बच्चे हैं सरकारी स्कूल में पढ़ने जाते हैं कि नहीं?
हाँ, पढ़ने जाते हैं, बहुत छोटा छोटा बच्चा है, ये तो नहीं जाता है अभी, बहुत छोटा है ना इसलिए।
अच्छा, बिना स्कूल गए इतना कुछ आप लोग सिखा दिए घर से ही।
हाँ, बिना स्कूल के इतना इसको सिखाए हैं।
अच्छा, तो आपको लगता है कि अब ट्रक चला के इस बच्चे को आईएएस बना पाएंगे?
नहीं, हमको तो नहीं लगता कि ट्रक चला के आईएएस बना पाएंगे, लेकिन जहाँ तक मेहनत होगा हम लोग मेहनत करके पढ़ाएंगे, उसके बाद सरकार से मदद मांगेंगे।
अब जरा सोचिए कि बिहार और झारखंड में देखा जाए तो टैलेंट की कमी नहीं है, लेकिन सरकार जो है इन सभी बच्चों को सपोर्ट नहीं करता है, क्योंकि देखा जाए तो छोटे-छोटे शहरों में बड़ा-बड़ा जो टैलेंट है वो छुपा रहता है। अब जरा सोचिए कि ये giridih का जो ये गांव है, ये ऐसा गांव है जो पूरे तरीके से जंगलों से घिरा हुआ है और जंगलों से घिरा हुआ इस गांव का बच्चा जो है इतना ज़्यादा टैलेंटेड है। अगर इस बच्चा को मौका मिलता है, कोई अच्छा स्कूल में इसका एडमिशन हो जाता है, तो ये बच्चा जो है पूरे देश का नाम रोशन कर सकता है। अब जरा सोचिए कि ये छोटा सा बच्चा है, हालांकि बहुत सारे सवालों का ये जवाब देता है। अच्छा, झारखंड सरकार से आप क्या निवेदन करना चाहेंगे?
हम झारखंड सरकार से यही निवेदन करते हैं कि वो हम लोग को मदद करे मेरे बच्चे को पढ़ाने के लिए।
अच्छा अच्छा, फिलहाल इधर सरकारी स्कूल तो है आसपास में, लेकिन वहाँ पढ़ाई नहीं होता, इसलिए आप लोग बच्चे को नहीं भेजती हैं।
नहीं, सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होती है, इसलिए नहीं नहीं।
सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होती। अब जरा सोचिए कि यहाँ के लोगों को भी पता है कि सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होता है। अच्छा ये बताइए कि ये बच्चा जो है इतना टैलेंटेड है, बहुत सारा वीडियो भी वायरल हो चुका है, कोई यहाँ के विधायक, नेता, मंत्री, मुखिया जी आए हैं मिलने के लिए?
नहीं, मुखिया जी सिर्फ आए थे, बाकी और कोई नहीं आया।
बाकी और कोई? अच्छा, आप लोग क्या करते हैं?
हम तो घर में रहते हैं, खेती बाड़ी करते हैं।
खेती बाड़ी करते हैं और ये कबूतर वगैरह भी पाले हुए हैं, यानी कि किसी तरह घर का जो ये खर्चा है सब चीज़ चलाते हैं।
हाँ। हाँ, सब चलाते हैं।
अच्छा, फिलहाल सोचिए कि ये लोग जो है एक साधारण से गांव के रहने वाले हैं और गरीबी मजदूरी के बदौलत जो है ये लोग अपने घर परिवार को चलाते हैं। इस बच्चे को देखकर आप लोग क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें ज़रूर दें। आप हमारे साथ बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।